जितने आसका चेना करका सुन रहे हो, जितने फेسبुक पर यूटूब पर सुन रहे हो, ऑँ साउधानीस्द सुनना जब जीवन में तहीं समस्था खड़ी हो जाएं, तो बहुत बेकट समस्था हो, कोई हल ना मिल दा प्रसंग आया नहीं पहले, आज अगर कुबरिश्वर भाबा की पावंधरा पर ये प्रसंग निकला है, तो उसको द्यान से सुने, चतूर्धी का जो पूजन करती है, वो किस चीज की पूजन करती है, केवल संतान, पुत्र, परिवार, हमारा कुटंब, हम जिस कुल में है, ह पड़ा की और बड़े, और उसकी आयू बड़े, बहुत द्यान दीजे रमालाजी, चतूर्धी की पूजन में, जो आप आखादान रखते हो, गयों बगरा कुछ भी जो रखते हो, उसकी बड़ी मातवता होती है, चतूर्धी का पूजन करने वाली माता, जब पूजन करत जो चतूर्धी का पूजन करने वाली होती है, जो चतूर्धी का नियम बड़ान करने वाली होती है, बड़ी बड़ी चतूर्धी करती है, या उसका नियम बड़ान करती है, तो यहां तक कहा गया है, चतूर्धी की कथा तो आप लोग पढ़ते होगे, जो लोग पढ़ते ह वात जैव का भूजन करा चतूर्थि का भूजन करा वह गणेजी से विंती करके वहां से दो-चार आखा दाना उठा ले और जो व्यक्ति का काम अटक रहा है अपने घर का पर दूसरे कुल को नहीं दिन अपने इकुल के अंतर तर जो काम अटक रहा है उसकी जेव में उसके जीच को रख दिया जाये, तो चतूर्ती जो अग़ी आती है, जय से आप माहीन आप की और आप जैसे करते हो, कि चारAh-णए बड़ी-बड़ी शेतूर्ती करते हैं, उस कानोसार आपका कारे सित्त होता ही है, उस आखेद आने का इतना महत होता है, क्योंकि चतूर्ती का आपने जो आखादाना लिया गणेजी के भाव से लिया गणेजी से निवेदान करके विनाय करके प्राधना करके उसको प्राधना करके उसको